आप लोग ये सामने पौधा देख ही रहे होंगे, अगर पहचान गए होंगे तो ठीक है, नहीं पहचान गए होंगे तो मैं बताती हूँ, ये Crassulaovata का पौधा है। नमस्कार जी, मैं संध्या बोल रही हूँ। ये कई दिनों से मैं ला के रखी हुई थी और मैंने इसको repot नहीं किया और इसी में ये ठीक ठाक चल रहा था। सर्दी वर्दी का ही मौसम था तभी ये मैं लेकर आई थी। देखिए इसकी पत्तियाँ पीली होकर गिर रही हैं। तो मैं लेकर आई थी तो इसको repot नहीं किया था। अब मैं सोच रही हूँ कि अब इसको repot कर दूँ। अभी इसकी मिट्टी देखिए कितनी चिकनी मिट्टी है। अगर इसमें पानी डालो तो या तो रुकेगा या तो एकदम सूखता तो पत्थर जैसी इसकी मिट्टी हो जाती है। तो इसमें अब चल नहीं पा रहा है। तो अब मैं इसको दूसरे पॉट में repot करना करूँगी, तो वो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो पहले इसके केयर के बारे में बात कर लेते हैं, फिर उसके बाद repot भी कर लेंगे। तो केयर के इसका केयर कुछ ज़्यादा नहीं है। इसको मतलब ये क्या है कि साउथ अफ्रीका का प्लांट है ये, और इसे मनी ट्री भी कहा जाता है। कहते हैं कि घर में, जिस घर में ये लगा लगा होता है या लगाते हैं तो ये पैसों पैसे आते हैं उस घर में, तो ये मान्यता है लोगों की। तो इसलिए लोग लगाना इसको ज़्यादा पसंद करते हैं और शुभ प्लांट भी इसको मा, माना जाता है। ये एक सकुलेंट फैमिली का प्लांट है और इसमें इसकी फैमिली का जेड प्लांट भी आता है, वो भी आप लोगों के साथ मैं अभी थोड़ी देर में शेयर करती हूँ। तो इसमें पानी की कम आवश्यकता होती है। पानी का की कम आवश्यकता क्या होती है, जैसे अब लोग ये सोचते हैं कि पानी कम दे, पानी कम दे, तो पानी कम देने के चक्कर में ये कभी कभी प्लांट जो होता है वो काफ़ी मतलब पानी के ही कम मिलने की वजह से भी ये मर जाता है। और इसको पानी ज़्यादा भी नहीं देना चाहिए। पानी ज़्यादा इसलिए नहीं देना चाहिए कि इसमें रूट रॉट की भी प्रॉब्लम हो जाती है और इसकी पत्तियाँ जो है ये पीले पड़ के गिरने लग जाती हैं। ये पानी ज़्यादा देने के लक्षण है होते हैं। इसकी पानी ज़्यादा देंगे तो इसकी पत्तियाँ जो होती हैं, देख रहे हैं आप, ये काफ़ी स्पंजी टाइप में और मोटी मोटी होती है। इससे पानी पहले से ही भरा होता है, तो ज़्यादा पानी देंगे तो ये पत्तियाँ और मोटी हो जाती हैं और फिर पारदर्शी हो जाती हैं। फिर पारदर्शी होने के बाद पीली पड़ेंगी और ये गिर जाती हैं। तो ये पानी ज़्यादा देने का प्रॉब्लम आता है। पानी कम देने का प्रॉब्लम मतलब पहचान ये है कि इसकी पत्तियाँ जो होती हैं ये सिकुड़ने लग जाती हैं और पतली हो जाती हैं। मतलब पानी इसके अंदर भी कम हो जाता है और पानी हम प्लांट में नहीं देते हैं, इस वजह से इसकी पत्तियाँ पतली हो जाती है, इसका स्पंजीपन जो होता है वो कम हो जाता है और सिकुड़ने लग जाती हैं। तो ये फिर उसके उसके वजह से भी ये प्लांट मर जाता है। तो इसलिए इसका पानी जब भी दे आप ध्यान से दे, जैसे कि गर्मियों में आप एक दिन छोड़ के एक दिन करके, एक दिन का गैप करके तब पानी दें, और जाड़े में कम से कम पाँच छः दिन का या हफ्ता दिन का छोड़ के मतलब गैप करके तब पानी आप इसको दीजिए। अब मिट्टी की बात कर लेते हैं इसके। इसकी मिट्टी बिल्कुल वेल ड्रेन होनी चाहिए, जैसे एक परसेंट मिट्टी होना चाहिए और एक परसेंट सैंड होना चाहिए। अगर आपके यहाँ की चिकनी मिट्टी है तो सैंड की मात्रा को अधिक मिला लें, और वर्मी कंपोस्ट वगैरह होना चाहिए, कोई भी खाद वगैरह होना चाहिए। तो इस तरीके से मतलब इसको प्लांट को हम इसकी मिट्टी बना सकते हैं। अच्छा, ये repot कैसे गमले में करना चाहिए, तो जैसे तो ज़्यादातर कोशिश ये करिए कि आप मिट्टी के गमले में repot करिए। मिट्टी का गमला सबसे अच्छा होता है, उसमें एयर मतलब एयर हवा हवा का आने जाने का मतलब उसमें बना रहता है, उसमें छोटे छोटे छेद होते हैं, तो उससे पानी भी अगर आप किसी दिन ज़्यादा भी दे देंगे तो उसके माध्यम से वो पानी उड़ जाता है, जो उसमें छोटे छोटे छिद्र बने होते हैं, छेद बने होते हैं। तो तो इसलिए मिट्टी का गमला ज़्यादा अच्छा आता है, लेकिन अगर मिट्टी की नहीं मिल पाता है तो आप प्लास्टिक का दे, मैंने भी प्लास्टिक का ही रखा हुआ है, ये देखिए। प्लास्टिक में ही मैं repot करूँगी। तो प्लास्टिक वाले गमले में क्या करिए कि छेद जो है ज़्यादा बना लीजिए, ड्रेनेज होल जो है ये ज़्यादा बनाइए और इसको मतलब कोशिश ये करिए कि कॉटन के कपड़े से कवर करिए। मैं तो ज़्यादातर ये पत्ती, सूखी पत्तियों से ही कवर करती हूँ। तो इसमें ठीकरी मत लगाइए। ठीकरी करने का मतलब गमले का टूटा हुआ टुकड़ा या फिर पत्थर वगैरह ना ही लगाए तो अच्छा है, क्योंकि अगर उसको आप लगाएंगे तो वो क्या होता है कि मतलब कुछ दिन बाद उसके किनारे किनारे मिट्टियाँ, मिट्टियों से वो भर जाता है और मिट्टी से जब भर जाता है वो तो प्लांट जो ये क्या होता है कि पानी फिर ड्रेन, ड्रेनेज होल से ड्रेन आउट नहीं हो पाता है। तो पानी जब इसमें रुकने लग जाता है तो प्लांट हमारा फिर ख़राब हो जाता है। तो इसलिए कोशिश ये करिए कि कॉटन के कपड़े से ढकिए उसको, या फिर ये पत्तियाँ जो है इनसे आप कवर करिए, या फिर कागज़ का कोई मोटा टुकड़ा हो तो उससे आप कभी कवर कर सकते हैं। और समय समय पे आप उसका कोई नुकीली चीज़ से, कोई नुकीली चीज़ से इस जो ड्रेनेज होल है, ये छेद जो है, इसको आप चेक करते रहिए कि इसमें से पानी मतलब निकल निकल रहा है कि नहीं रहा है, और एयर सर्कुलेशन जो है वो अच्छे से बना है, बन रहा है कि नहीं बन रहा है। हवा का आवा, आवागमन इसमें जाए होना बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए मतलब ये प्लास्टिक मिट्टी का आप कोशिश करिए, अगर मिट्टी का नहीं तो प्लास्टिक का फिर आप ले सकते हैं। तो उसमें ड्रेनेज होल का जो है ज़्यादा ध्यान रखिए। अब इसके लोकेशन लोकेशन की बात करते हैं, मतलब इसको रखना कहाँ है। वैसे तो आप धूप में भी रख सकते हैं, लेकिन अगर आप इंडोर में भी रखते हैं तो आप खिड़कियों के पास रखिए, जहाँ से मतलब दो तीन घंटे की लाइट, सनलाइट इसको मिलती रहे। धूप इसके लिए ज़रूरी है, तभी ये आपका प्लांट जो है अच्छे से चल पाएगा। अब प्रोपगेशन इसकी कैसे करेंगे, मतलब इस प्लांट को हम एक से दो, दो से तीन कैसे बनाएंगे। तो इसको पत्तियों से भी ग्रो किया जाता है। यहाँ से आप पत्तियाँ तोड़ दीजिए और इसको मिट्टी में ऐसे सीधे इस, इस जगह को दबा दीजिए, तो ये फिर इसमें से जड़ें निकल जाती है। और उसमें मतलब मिट्टी में जब आप दबाएंगे तो उस मिट्टी में नमी बनाए रखिए और इसमें से फिर जड़ें निकल जाती है, तो इससे आपका एक नया प्लांट तैयार हो जाता है। तो इसमें थोड़ा समय लगता है लेकिन हो जाता है। और आप कटिंग से भी तैयार कर सकते हैं। तो कटिंग को आप या तो डायरेक्ट मिट्टी में दबा दीजिए या फिर आप पानी में भी डाल के ग्रो कर सकते हैं। तो इसमें जड़ें आ जाएंगी तो आप उस प्लांट को मतलब छोटे-छोटे बाल जैसी इसकी जड़ें आ जाती हैं और उसको आप मिट्टी में मतलब लगा सकते हैं, तो इससे भी आपका प्लांट तैयार हो जाएगा। अब इसको fertilizer कब कब देना है, तो fertilizer हम कब देंगे, तो इसको fertilizer साल में दो बार देंगे और अच्छे से देंगे। जैसे कि एक तो बारिशों के बाद दे देंगे, बारिश ख़त्म होगा तो होगा, तो अक्टूबर, अक्टूबर लास्ट नवंबर फर्स्ट वीक तक आप इसको अच्छा fertilizer दे दीजिए, जिसमें कि वर्मी कंपोस्ट हो और नीम खली पाउडर थोड़ा सा हो और क्या कहते हैं गोबर की खाद हो, यहाँ गोबर की खाद हो, पत्तियों की खाद हो, ये सब मिलाकर दे दीजिए। अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो गोबर की खाद आसानी से मिल सकता है, तो उसको आप दे दीजिए।
और फिर उसके बाद इधर आप इसे मार्च मार्च में इसको फर्टिलाइज़ कर दीजिए। मार्च में भी यही सब खाद आप दे सकते हैं। बाकी इसकी पत्तियों की ग्रीनरी के लिए, पत्तियों की खूबसूरती के लिए, जैसा कि मैं अक्सर बताती हूँ कि दाल को धुलिए या चावल को धुलिए या सब्ज़ी को धुलिए तो ये पानी मिक्स करके आप इसको दे सकते हैं। बाकी और ज़्यादा इससे ज़्यादा इसको fertilizer नहीं दे मतलब देने की ज़रूरत है। तो ये fertilizer की बात हो गई। अब चलिए इसको हम repot कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने क्या ले रखा है, ये देखिए, ये ये Garden सॉइल है। रुकिए मैं आपको ठीक से दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये Garden सॉइल है। Garden सॉइल में धान की भूसी, मतलब धान की, धान का जो छिलका होता है वो मिला हुआ है और थोड़ा मैंने इसमें रिवर सैंड यानी बालू मिला रखा है। ये पहले से इसमें मिला हुआ है। मैंने किसी गमले के लिए तैयार किया था मिट्टी, तो वो बच गई थी, ये वही है। और बाकी ये वर्मी कंपोस्ट है, ये ख़त्म हो गया था तो कल ही मैं लेकर आई हूँ। थोड़ा ये नीम खली है और ये कोकोपीट है। को हाँ, कोकोपीट की मात्रा इसमें कम रखिएगा क्योंकि पानी की इसको ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, तो कोकोपीट की मात्रा हम कम रखेंगे क्योंकि इसमें मॉइस्चर को होल्ड करने की कैपेसिटी होती है, मतलब ये पानी को अपने अंदर रोकने की क्षमता इसके अंदर होती है। और ये है थोड़ा सा गोबर की खाद, ये देखिए ड्राई है बिल्कुल एकदम। तो इसको हम मिक्स कर देंगे, मिक्स करके फिर इस प्लांट में हम लगाएंगे। इन सबको हम मिक्स कर देते हैं। रुकिए, मिक्स करके फिर मैं दिखाती हूँ, नहीं तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको मिक्स कर दिया है। तो ये देखिए इतना बड़ा मैंने पॉट लिया है, ये इतना बड़ा, और प्लांट मेरा आप देख ही रहे हैं ये इतना बड़ा है। तो अगर कोई भी बड़ा छोटा प्लांट हो तो उसके लिए छोटा ही पॉट लीजिए, अगर बड़ा प्लांट हो तो बड़ा पॉट लीजिए। और फिर उसके बाद छोटे प्लांट को अगर हम छोटे पॉट में repot करते हैं तो उसी हिसाब से हम इसमें पानी भी डालते हैं। और छोटे प्लांट को अगर हम बड़े पॉट में repot कर देंगे तो पानी भी ज़्यादा डालेंगे, तो इससे प्लांट हमारा ख़राब हो जाएगा। जबकि ये सकुलेंट फैमिली का है, मैंने पहले ही बता दिया है। तो अब मैं इसको इसमें repot करूँगी। अब इसको ड्रेनेज होल को कवर करने के लिए आप जानते ही हैं, अक्सर मैं पत्तियाँ ही लेती हूँ। मेरे यहाँ पत्तियों की संख्या ज़्यादा होती है, गिरती रहती हैं पत्तियाँ, बस मैं कब उसको इकट्ठा करके किसी बोरे में रख लेती हूँ और जब ज़रूरत होता है तो मैं इसको अपने गमलों में ड्रेनेज होल को कवर करने के लिए डाल देती हूँ। रुकिए, मैं इसको अच्छे से कवर करके फिर दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने इसको कवर कर लिया। आप भी अपने गार्डन की पत्तियों को मतलब कलेक्ट करके रख लिया करिए, ऐसे काम आती हैं। ये देखिए मैं ठीकरी का बहुत कम प्रयोग करती हूँ, जैसे कि ये इसका गमले का टूटा हुआ टुकड़ा होता है या फिर कोई पत्थर वगैरह का, मैं यही ज़्यादातर यूज़ करती हूँ। और आजकल तो इतनी ड्राई होती हैं कि ज़रा सा भी इनको वो करो तो ये क्रश हो जाती है बिल्कुल अच्छे से। ये देखिए ये बिल्कुल ऐसे हो जाती हैं। तो अब मैं मिट्टी इसमें भर लेती हूँ।
देखिए फ्रेंड, थोड़ा भर के मैं फिर आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने इतनी मिट्टी भर ली है और इसको मैं इस पॉट से फिर निकाल, निकालती हूँ, निकाल के फिर आप लोगों को, आप लोगों से शेयर करती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने निकाल लिया है। ये देखिए इसकी जड़। अच्छा, इसकी मिट्टी बहुत अच्छी बनी हुई है, इसको मतलब कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ऊपर से तो लग रहा था चिकनी मिट्टी है, लेकिन इसकी मिट्टी बहुत ही वेल ड्रेन और पूरस मिट्टी है। ये ये देखिए, तो इसका नीचे से मैं थोड़ा सा ये जड़ को खोल लूँगी ताकि हमारी मिट्टी में सेट हो जाए, जो हमने नई मिट्टी बना रखी है। ये देखिए, थोड़ा सा खोल लूँगी इसको इस तरीके से और इसमें मैं repot कर लूँगी। ये देखिए कुछ ऐसे ये सेट हो गई ऐसे। अब इसको मैं थोड़ी सी मिट्टी मतलब कवर करके इतना फिर दिखाती हूँ आप लोगों को। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लग के पूरा हमारा प्लांट तैयार हो गया। ये देखिए, और ये किनारे किनारे से मैंने मिट्टी दबा दबा के भी भर रखा है कि ताकि एयर पॉकेट ना बने। और मिट्टी मैंने थोड़ा ज़्यादा इसलिए भर रखा है कि मिट्टी अभी थोड़ा बैठेगी, मतलब दबेगी ये मिट्टी। जैसे हम पानी डालेंगे तो ये थोड़ा दब जाएगी। और अब इसमें पानी की बात करते हैं, तो अब इसमें पानी हम पहली बार देंगे तो इसको अच्छे से दे देंगे, इतना अच्छे से देंगे कि इसका पानी ड्रेनेज होल से बाहर आ जाए। जैसे कि गर्मी है तो पहली बार तो हम इसको अच्छा से ही पानी देंगे। जाड़े के दिन में तो उतना ही देते जितना कि मिट्टी में रह जाए, लेकिन गर्मी के दिन में इसको अच्छे से पानी डालना पड़ेगा। देखिए, और इसको मतलब दो तीन दिन के लिए मैं शेड एरिया में रख दूँगी। फिर उसके बाद मुझे जहाँ रखना होगा मैं उसके बाद वहाँ रख लूँगी, चाहे किसी खिड़की पे रख लूँ, रखना होगा या फिर कहीं बरामदे वगैरह में रखना होगा तो मैं वहाँ रख दूँगी इसको। देखिए, उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा ताकि आने वाली हर नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी पहुँच सके, आपको मिल सके। इसी तरह प्लांट लगाइए, अपने एनवायरनमेंट को क्लीन रखिए, ग्रीन बनाइए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। और हाँ फ्रेंड्स, ये डिस ये क्या कहते हैं, जेड प्लांट को मैं दिखाना ही भूल गई। ये देखिए जेड प्लांट है और इसमें किसी छोटी सी कटिंग मैं अपने मायके से लेकर आई थी और उसी कटिंग से मैंने इस प्लांट को तैयार किया है और इसमें की कटिंग मैंने इसमें लगाया है। ये देखिए, ये छोटे से इसमें पॉट में ये कितना अच्छा चल रहा है और कितना घना सा हो रहा है ये। तो इसको और जैसे घना बनाना है तो यहाँ से कट कटिंग कर लीजिए और इसको किसी इसमें लगा दीजिए और ये ईजिली ग्रो करता रहता है। मैं इसको किसी गमले में ऐसे करके रख देती हूँ और तेज़ धूप में ये आराम से चलता रहता है। जैसे सब पौधों को पानी डालती हूँ वैसे इसमें भी मैं पानी डालती रहती हूँ। तो ये इसी की फैमिली का प्लांट है।
ये देखिए अच्छा इसकी बीमारियों के बारे में मैंने बात ही नहीं किया। इसमें क्या होता है कि यहाँ पर यहाँ पर ये मिलीबग लगते हैं और काले रंग का एक कीड़ा आता है, वो कीड़ा होता है, वो भी लगता है। तो इसको मतलब उससे कैसे हम छुटकारा पाएँगे कि हमेशा जो है नीम ऑयल का स्प्रे करते रहेंगे तो पौधा हमारा इजीली ग्रो करता रहेगा। उम्मीद करती हूँ कि ये जो जानकारी है आप लोगों के किसी काम आएगी और हेल्पफुल होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।